बिगबस हाउस की प्रोपर्टी पर फूटा प्रतीक का गुस्सा दिव्यजीशान बने घर के नई कप्तान बिगबस OTT में इन दिनों कंटेंस्टेंट के बीच खुब बवाल देखने को मिल रहे हैं खास कर प्रतीक सहजवार शो में शुरुआत से ही एक्शन अफ्तार में नजर आ रहे हैं शो में दसवे दिन घरवालों ने एक दूसरे के साथ हाथ मिलाते हुए दिन खत्म किया जैसे ही दर्शकों को लगा कि प्रतियोगियों की बीच की खटास कम हो गई है वैसे ही ग्यारवे दिन कंटेस्टन की बीच के जगड़ों ने और भी बतसूरत रूप ले लिया घर में कंटेस्टन की बीच ऐसे जगड़े देखने को मिले जिसे दर्शकों ने पहले कभी नहीं देखा होगा कोई भी काम लड़ाई जगड़े और मध्यत की विना अधूरा होता है घरवालों ने ग्यारवे दिन इस बात को पुरी तरह से साफ कर दिया और बिग बस ने अगले टास्क की घोशना की जो के घर के अगले बॉस मैन और बॉस लेड़ी का फैसला करेगा टास्क की शुरुवात में ही बिग बस ने प्रतियोगियों से एक कनेक्शन का नाम पूछा जिसे वे घर के अगले बॉस मैन और बॉस लेड़ी बनते हुए देखना चाहते हैं प्रतियोगियों ने फैसला किया कि राकेश वापट और समिता शेटी को एक और मौकन नहीं दिया जाना चाहिए जिसके बाद दोनों इस टास्क से बाहर हो जाते हैं और बिग बॉस ने अगले टास्क की घोशना की जो कि घर घर की अगले बॉस मैन और बॉस लेड़ी का फैसला करेगा टास्क की शुरुआत में ही बिग बॉस ने प्रतियोगियों से एक कनेक्शन का नाम पूछा जिसे वे घर का अगला बॉस बनाना चाहते हैं